कि अब दोस्तों वेलकम बैक तो मैं चैनल कुक्फित फर्या और आज हम बनाने हैं मज़िदार से गुलाब जामुद तो चलें गुलाब जामुद बनाते हैं और मैं आपको अपने एक डिसिजन के बारे मतादू पर डिसिजन यह है कि मैं इंगलिश और उर्दू में दोनुमें वेडियो बनाओगी तो चलें हम बनाते हैं और अच्छा जिसमें आपको स्टीब बन रहा है आप उसमें देख लें तो चलें अब बनाते हैं हमें सब से पहले चाहिए ड्राय मिल्क पाउडर वन कप वन कप ड में सारी चीजों को मिक्स कर लेंगे अच्छा जुवनने घी डाला है वह और देशीगी तो बीटों से मिक्स कर रहे हैं में डूट मैश तो चीज यह पने डाल दिया हैं दूद इसमें कोटर है कोटर कप दूद है हमारे पास हमें इसके अंदर डाल दिया और यह 2 बन जाए जो है सॉफ्ट और बहुत ही ज्यादा स्मूथ जो है हमारा इस तरह का आपका डो बन जाएगा तो देखें यह देखें जी ठीक है जी अच्छी तरह से हमारा जो है डो बन जया है और अब जो है यह था यह जी तो अब हम इसकी छोटी-छोटी सी बाल्स बना लेंगे पहले हम अपने हाथों को ओई लेंगे बिकॉस चुपक जाता है हाथों में तो अब हम जो है इसको बाल्स बनाएंगे चोटी-छोटी सी क्योंकि अगर हम बड़ी बनाएंगे तो यह फूल जाती है बाल्स तो इस तरह कि अगर हम बना रहे हैं तो यह थोड़ी सी बड़ी हो तो अब हम जो है शीरा बनाएंगे तो इसको रख देंगे तो अब हम जो है इसक चीनी और यह दो embracing पार समय हैं जो हमासे मारे पास एक कप पांई है तो शीरा बनारहे हैं तो हमें चीनी जुड़ात होती ही है तो दोनों चीज़े एक एक कप हैं चीनी भी और शीरा भी पानी और प्रिर जो है हम अपनी बॉल्स भी फ्राइब करेंगे तो जी इसका धकान धक दे और अब हम पाँच मिनट के बाद इसको खोल देंगे तो एक दफ़ा खोल के भी देख लेते हैं तो ठीक है ना अब हम बॉल्स फ्राइब करेंगे और यह गोल्डन ब्राउन सी हो जाएंगी तो हम इनको निकाल लेंगे और यकिनन आपको विडियो देखे मजा रहा होगा आप इंजॉय कर रहे होंगे जरूर आप भी बनाएंगे मुझे तो गुलाब जामन बहुत पसंद है यकिनन आपको भी होंगे इसलिए मैंने सोचा मैं आपको रेसिपी बता दूँ तो देखें यह अच्छे से फ्राइ हो जाएंगे अभी देखें यह फ्राइ हो रहे हैं अब हम इसको चांद के शीरे में डालेंगे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर लाइक जरूर करेंगा आफे